हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा a kare kit के बारे में। a kare kit के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। a kare kit दो दवाओं से मिलकर बनी एक एलोपैथिक दवा है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से गर्भ को गर्भपात कराने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। इसके अलावा मैं आगे आपको बताऊंगा इसे यूज़ करने का सही तरीका और सबसे आसान तरीका। साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा इसे लेते समय हमें क्या-क्या परहेज करना चाहिए और साथ-साथ हम ये भी जानेंगे कि इन्हें इसका इस्तेमाल भूल कर भी नहीं करना चाहिए। तो आप लोग बने रहिए। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत महिलाएं इसे लेते समय गलती कर देती हैं, उन्हें डोज का सही से पता नहीं होता है या जहाँ से भी वो लेती हैं दवा वहाँ से उन्हें सही से नहीं बताया जाता है कि कैसे लिया जाता है इसे। उसकी वजह से उन्हें बहुत सी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। कई बार उनके क्लॉट्स क्लियर नहीं हो पाते हैं, जिसकी वजह से वो प्रेग्नेंट अभी रहती हैं, बाद में इन्फेक्शन होने का डर होता है। तो ऐसी कंडीशन में सबसे ज़रूरी यही होता है कि वो इसका डोज सही से समझ लें। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पे देख रहे होगे। a kare kit, यह एक पत्ते में पांच टैबलेट होती हैं और इस पांच टैबलेट की एक किट होती है। इस किट का जो प्राइस है वो है लगभग चार सौ साठ रुपये, यानी four hundred sixty rupees only. Company इसे बनाती है साइनोकेम फार्मास्यूटिकल्स और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है मिसोप्रोस्टोल दो सौ एम जी और मिफेप्रोस्टोन दो सौ एम जी। चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं किन महिलाओं को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिन महिलाओं की प्रेगनेंसी दो महीने से ऊपर हो चुकी है वो इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें। अगर ये यूज़ करना चाहती हैं तो पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल करें, या फिर अगर डॉक्टर उन्हें देते हैं तो इस्तेमाल कर सकती हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी दवा हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ-साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में देरी हो जाए, लेकिन मैं जवाब जरूर दूंगा। दोस्तों, आप चाहो तो मुझे डायरेक्ट Instagram पे मैसेज कर सकते हो। Instagram का लिंक अगर आपको अभी तक नहीं मिला है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वहां आपको लिंक मिल जाएगा। वहां क्लिक करके आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको बताता हूं इससे होने वाले बेनिफिट्स। दोस्तों, जैसे कि कोई महिला अभी बच्चा नहीं चाहती है और वो गलती से कंसीव कर चुकी है और कंसीव करने की डेट जो है वो दो महीने के अंडर में है, तो जब वो महिला इसका इस्तेमाल करती हैं तो जो उनका गर्भ रुका हुआ है वो निकल जाएगा।
दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका, जो कि बहुत महिलाएं गलती कर देती हैं, और बहुत ही आसान तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा। इस किट का इस्तेमाल, जैसा कि आप स्क्रीन पे किट देख रहे होगे, इसमें पांच टैबलेट होती हैं। तो जैसा कि आप पांच टैबलेट स्क्रीन पे देख रहे हो, मान लीजिए आप आज से शुरू करना चाहते हो तो आज है तेईस तारीख। आज की डेट के हिसाब से मैं आपको समझाता हूँ। आज तेईस तारीख है तो आपको जो ये फर्स्ट गोली दिख रही है उसे लेना है आपको गर्म दूध के साथ एक गोली। तेईस तारीख को आपने आज ले लिया, उसके बाद आपको चौबीस तारीख का गैप देना है। पच्चीस तारीख को ये दोनों गोली जो आपको सामने दिख रही है इसके, ये दोनों गोली आपको लेनी है गर्म दूध के साथ। और 25 के बाद सीधा 26 तारीख को, यानी कि अगले ही दिन आपको ये दोनों गोली गुनगुने दूध के साथ ले लेना है। मान लीजिए आपने 9 बजे रात को लिया है तो आपको 8, 9, 10 के बीच में ही लेना है, उसी समय जिस समय आपने लिया है। मान लीजिए आपने रात में ये गोली खाई है 9 बजे, तो जो दो गोली अगली है वो भी आप 9 बजे के आसपास ही खाओगे, और जो अगली दो गोली हैं वो भी आप 9 बजे के आसपास ही खाओगे, 8, 9 या 10 बजे के आसपास। तो शाम का समय है तो शाम को ही लेना है। ऐसा नहीं है कि आपने दिन में लिया और फिर आप रात को ले रहे हो, ऐसे उल्टा सीधा नहीं करना है। तो इस बात का ध्यान रखें। तो दोस्तों, इस तरीके से इसे यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ इसे लेते समय क्या-क्या परहेज करना चाहिए, जो कि बहुत महिलाएं गलती कर देती हैं। जैसे कि आपको ठंडा पानी नहीं पीना है, आइसक्रीम वगैरह नहीं खाना है, और मैं आपको बता दूं चावल भी आपको नहीं खाना है, दही, लस्सी ये सब नहीं लेना होता है इसमें। तो इस बात का ध्यान रखें, कोई भी ठंडी चीज़ इस्तेमाल ना करें, और आपको पानी भी गुनगुना पीना है, तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखें। चलिए दोस्तों, हम जानते हैं इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट। जब इस दवा को कोई महिला लेती हैं और उनको बहुत तेज़ बुखार आने लगे तो समझ लीजिए उन्हें ये सूट नहीं हो रहा है, या फिर उनको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगे, ज़रूरत से ज़्यादा होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको बहुत ज़्यादा चक्कर आने लगे, लगातार चक्कर पे चक्कर आ रहे हो तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत महिलाओं को दस्त भी लग जाते हैं, तो अगर दस्त लग जाए तो भी आप समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको बार बार उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, जब कोई दवा सूट ना हो तो तुरंत आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, और कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। नज़दीकी डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवा यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.